बच्चों, आज हम अपने देश के बारे में जानेंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम यहीं क्या अन्न खा के बड़े हुए हैं, यहाँ का ही पानी पीते हैं, यहाँ की ही हवा में सांस लेते हैं, है ना। हमारा, हमारे, हमारे ऊपर हमारे देश का बहुत बहुत बड़े उपकार हैं। बच्चों, हम सबको कोई भी ऐसा काम नहीं करना चाहिए जिससे हमारे देश का नाम खराब हो, है ना। हमें हमेशा अपने देश का नाम ऊंचा करना चाहिए, है ना। तो आज हम देखेंगे कि हमारे देश के राष्ट्रीय प्रतीक कौन-कौन से हैं। तो आप ये देखिए, तिरंगा झंडा हमारे देश का राष्ट्रीय ध्वज है और जनगण मन हमारा राष्ट्रीय गान है, राष्ट्रीय गान। मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है। हॉकी हमारा राष्ट्रीय खेल है और ये सभी हमारे राष्ट्र की पहचान है। ये हमारे राष्ट्र को और राष्ट्रों से अलग करती हैं। इन्हें हम राष्ट्रीय प्रतीक भी कहते हैं। अब ये देखिए, बताइए आप, भारत के अलावा हमारे देश को और किन-किन नामों से जाना जाता है? कभी आपने ध्यान दिया है कि भारतवर्ष को और किस-किस नामों से बुलाया जा रहा है? देखिए, एक तो हिंदुस्तान कहते हैं, तो आप सबको ही पता होगा, हिंदुस्तान कहते हैं, है ना, इंग्लिश में इंडिया कहते हैं, और इसको कहते हैं जम्बू द्वीप, भारत खंड, आर्यवर्त और हिंद। तो ये और अनेकों नाम हैं हमारे भारतवर्ष के, तो भारतवर्ष भी कहते हैं। अब देखिए, दूसरा प्रश्न है, हमारे राष्ट्रीय ध्वज में किस किस रंग की पट्टियाँ होती हैं, उनके नाम बताइए। आपको पता है हिंदी में किस किस नाम के होते हैं? देखिए, सबसे ऊपर जो ऑरेंज कलर होता है उसको कहते हैं केसरिया, वाइट यानी कि सफ़ेद, सबसे नीचे ग्रीन यानी कि हरा रंग होता है, और पट्टियाँ तो ये तीनों रंग की होती हैं और बीच में एक नीले रंग का चक्र भी होता है। कुछ और करके देखें, नीचे अपने देश का राष्ट्रगान दिया गया है, उसे शुद्ध उच्चारण के साथ पढ़कर याद कीजिए और लय में गाने का अभ्यास कीजिए। जब आप स्कूल आते हो तब तो रोज ही जनगण मन होता है, लेकिन कुछ बच्चे उसको गलत उच्चारित भी करते हैं, जो हमें नहीं करना चाहिए, है ना? ये हमारे राष्ट्र का सवाल है, हमारा तो हमें इसको हमेशा शुद्ध ही उच्चारित करना चाहिए। उसके लिए लिखा दिया है, इसको आप अच्छे से याद करेंगे और साथ साथ सही उच्चारण करने का प्रयास करेंगे। जन गण मन अधिनायक जय हे। भारत भाग्य विधाता। पंजाब, सिंधु, गुजरात, मराठा। द्राविड़, उत्कल, बंग। विंध्य हिमाचल यमुना गंगा। उच्छल जलधि तरंग। तब शुभ नामे जागे। तब शुभ आशीष मांगे। गाहे तब जय गाथा। जनगण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे जय हे जय हे। जय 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 हे। तो ये आप कॉपी में लिखेंगे, अच्छे से इसे, इसके उच्चारण को सीखेंगे और इसे आपको बिना देखे लिखना भी आना चाहिए।